हेलो दोस्तों, आज मैं बनाऊंगी छोले भटूरे जो बहुत ही कम टाइम में बन कर के रेडी हो जाएगा और छोले बहुत ही टेस्टी बनते हैं, तो आप भी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं छोले को दिन भर भिगो करके रखी थी और इसे धुल करके इसमें साफ़ पानी मैं ऐड कर ली हूँ। तो थोड़ा पानी और यहाँ पे ऐड कर लेंगे और यहाँ पे डालेंगे कुछ खड़े मसाले, जैसे दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग और तेज़पत्ता। और यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा नमक और इसे बंद करके दो बिस्सल आने तक हम इसे उबालेंगे। तो फ्रेंड्स, ये दो बिशल्स आ गए हैं। अब छोले हमारे उबल चुके होंगे, तो आइए देखते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, तो एक मैं ऐसे दबा कर दिखा दी, छोले उबल चुके हैं, अच्छे से बॉयल हो गए हैं। अब हम जो खड़े मसाले इसमें डाले थे उसे निकाल लेंगे। अब यहाँ पे मैं अदरक लहसुन कूट करके ले ली हूँ और यहाँ पे टमाटर को मैं कद्दूकस करके ली हूँ, पीसी नहीं हूँ। और यहाँ पे पाँच प्याज कट कर ली हूँ। अब इधर ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब यहाँ डालेंगे जीरा और हींग और ये जो अदरक लहसुन और मिर्ची का पेस्ट डाल देंगे। और ये खड़े लहसुन मैं ऐसे डालती हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए, अब इसे थोड़ा भून लेंगे। तो ये अच्छे से भून चुका है। अब यहाँ डाल देंगे प्याज और प्याज को भी हमें चार से पाँच मिनट अच्छे से भूनना है, मतलब थोड़ा सा ब्राउन कलर आ जाए तब तक हमें प्याज को भुनना है। तो ये देखिए, इसका कलर चेंज हो गया है। अब यहाँ पे टमाटर का वो पेस्ट डालेंगे और नमक डाल देंगे। तो ध्यान रहे, छोले उबालते टाइम भी हम लोग नमक का यूज किए थे, तो यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग ही आप नमक डालें। अब बस कुकर का ढक्कन लगा करके एकदम स्लो फ्लेम पे दो सीटी लगा लेंगे। इससे ना हमारे प्याज गल जाते हैं अच्छे से। अब यहाँ पे जाएगा चिकन मसाला, कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला। बस इतने ही मसाले मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। अब मसाले अच्छे से भून चुके हैं, तेल छोड़ दिए हैं। अब यहाँ पे उबला हुआ जो छोला है उसे यहाँ पे डाल देंगे और ढक्कन लगा देंगे और इसे होने देंगे। तब तक हम भटूरे के लिए आटा लगा लेंगे। तो यहाँ पे ले ली हूँ मैं मैदा और यहाँ पे दही मैं ऐड कर रही हूँ। तो दही मैं ज़्यादा डालती हूँ, इससे ना हमारे भटूरे बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होते हैं। और ये ठंडा होने के बाद भी मतलब खींचना नहीं पड़ता है, सॉफ्ट रहते हैं। तो ये देखिए, भटूरे के लिए आटा भी हमारा लग गया है। अब इसे साइड में रख देंगे ढक करके। और इधर देखिए छोले भी हमारे बन चुके हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, छोले भी बन करके रेडी हैं। तो बहुत कम समय में ही ये रेडी हो जाता है। अब आइए भटूरे को बेल लेते हैं। तो ये देखिए सेट हो गया है हमारा आटा। ऐसे पेड़े ले लेंगे और इसे बेल लेंगे। ये देखो फ्रेंड, इस तरह से बेल लेंगे। ये देखिए, तो ऐसे ही बाकी का भी हम बेल करके रेडी कर लेंगे भटूरे। ये देखिए, तो यहाँ पे चार मैं भटूरे बेल कर रेडी कर ली हूँ। अब इसे तल लेंगे। तो ऑयल गर्म हो चुका है। एक एक भटूरे हम इसमें डाल देंगे और ऐसे दबाते हुए देखिए कैसे फूले फूले से भटूरे बन रहे हैं हमारे। बहुत टेस्टी बनता है। तो ऐसे ही हम भटूरों को तल लिए हैं। देखिए सारे भटूरे मैं यहाँ पे तल ली हूँ। तो आइए अब मैं इसे सर्व करती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं छोले छोले यहाँ पे और यहीं पे जाएगा फ्रेंड्स ये चटनी, जो रेडीमेड चटनी आती है, और प्याज और भटूरे। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। धन्यवाद फ्रेंड, फिर मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ।